Hello hello welcome to the video. देखो, मुझे पता है कि आप में से काफ़ी सारे लोगों ने बीवीएससी का कोर्स करा है, वेटनरी का कोर्स करा, उसके बाद आप MVSc न्यूट्रिशन करने का सोच रहे हैं या फिर आप MVSc न्यूट्रिशन ऑलरेडी कर चुके हैं, तो इसके बाद क्या जॉब और स्कोप्स है, यही हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। इसमें मैंने आपके लिए एक छोटा सा एक पूरा वर्ड का पूरा फाइल बनाया, पीडीएफ बनाया है, जो कि आपको पूरा गाइड करेगा कि कैसे आप जॉब ले सकते हैं, कौन कौन सी मेजर कंपनीज़ है और कितना आपका यूजुअल सैलरी आपको मिलता है। तो सबसे पहले आपको बता दूं कि काफ़ी ज़्यादा जो अभी आपको बता दूं कि अलग अलग पोस्ट आती है अपने animal nutrition को लेकर के। तो इसमें बता दूं कि सबसे पहले आ, आपको पता होना चाहिए कि जो आपका कॉलेज है बहुत ज़्यादा डिपेंड करता है कि आप कौन से कॉलेज से ये डिग्री कर रहे हैं। अगर आप एनडीआरआई से कर रहे हैं तो वहाँ पर काफ़ी ज़्यादा जो कंपनीज़ है, गोदरेज, कारगिल, ये जो कंपनीज़ है ये वहाँ पर जनरली वहाँ पर रिकमेंडेशन से आपका बहुत ही अच्छे से वहाँ पर आपका पैकेज लग सकता है। और दूसरा आपको बता दूं कि जो animal nutrition है वो बहुत एक अच्छी चॉइस है अगर आप मास्टर्स डिग्री करना चाह रहे हैं और अगर आपको प्राइवेट सेक्टर में जाना है तो। इसके अलावा आपको बता दूं कि जो वहाँ पर जो साइंटिस्ट होते हैं animal nutrition में वो भी ज़्यादा फ्रेंडली होते हैं as compare to other fields. और आपको बता दूं कि इसके अलावा आप agriculture और लाइफस्टाइल इंडस्ट्री में जा सकते हैं, पेट फूड इंडस्ट्री और ज़ू में भी आप काम कर सकते हैं। ज़ू जो है काफ़ी अच्छा एक ऑप्शन आप बोल सकते हैं animal nutritionist के लिए। और एक्वेरियम्स में आप जा सकते हैं, research institutions में आप जा सकते हैं, फीड मैन्युफैक्चरर्स जहाँ पर फीड बनता है एक्चुअली में आप वहाँ पर जा कर के काम कर सकते हैं। veterinary क्लिनिक्स, आप बोलेंगे veterinary क्लिनिक में कैसे, तो वहाँ पर भी आपको animal nutritionist की रिक्वायरमेंट होती है। और एकेडमिक इंस्टीट्यूशंस में आप टीचिंग वगैरह में भी जा सकते हैं। एक बार आपको रिवाइज करा देता हूँ, रिसर्च साइंटिस्ट आप बन सकते हैं। अगर आपको साइंटिस्ट बनना है तो आपको पीएचडी करना पड़ेगा। प्रोफेसर और लेक्चरर, कंसल्टेंट आप बन सकते हैं एनिमल animal feed industry में, न्यूट्रिशन कंपनीज में। न्यूट्रिशनिस्ट की जॉब आप कर सकते हैं लाइफ स्टॉक फार्म्स पे, जो बड़े बड़े लाइफ स्टॉक फार्म होते हैं वहाँ पर आप जा सकते हैं। टेक्निकल सर्विस प्रोवाइडर बन सकते हैं, प्रोजेक्ट मैनेजर आप बन सकते हैं। तो ये सब करने के लिए आपको क्या करना चाहिए, तो आपको बता दूं कि आ, सबसे पहले आपको ये जॉब्स जो है ये आपको कैसे मिलेगी, तो इसके लिए आपको लिंक्डइन जो है आपका अच्छा मेंटेन करना होगा। लिंक्डइन पे आपको बता देता हूँ एक बार मैं जॉब्स का कैसा स्कोप है और कैसे आपको जॉब लगती है। ये देखो इस तरीके से लिंक्डइन पे यहाँ पर जॉब्स आती रहती है रेगुलरली, यहाँ पर अलग अलग तरीके की जॉब आती है animal nutrition से रिलेटेड। तो आपको यहाँ पर रेगुलरली विजिट करना है। यहाँ पर मैं थोड़ा इसको बड़ा करके दिखाता हूँ। जैसे कि आपको यहाँ पर दिख रहा है अबाउट द जॉब, तो यहाँ पर आपको दिख रहा है कि जो animal nutrition है उसके लिए अलग से काफ़ी सारी अलग अलग जॉब आती रहती है। अब अगर इस इस जॉब की बात करेंगे तो यहाँ पर अलग अलग स्किल्स भी मांगता है, सिर्फ animal nutrition से कुछ नहीं होगा, दूसरी अलग अलग स्किल्स भी मांगी जाती है। और आपको इस पर एक्टिव रहना है, अलग अलग जो पेजेस हैं उनको फॉलो करना है ताकि आपको टोटल इसमें पता चलता रहे कि कौन कौन सी जॉब्स आ रही है।
फार्म मैनेजर की जॉब आती है काफ़ी सारे, और दूसरी जो जॉब्स आती है जिसमें कि एक्सपीरियंस मांगता है प्राइवेट फील्ड में, पोल्ट्री में, या फिर कुछ जो लाइव स्टॉक फार्म्स है उनका एक्सपीरियंस भी मांगा जाता है कई बार। तो आपको अपनी वैरायटी ऑफ फील्ड्स में आपको काम करने की कोशिश करना है और धीरे धीरे कर करके आपको एक अच्छी जॉब मिलने की पूरी उम्मीदें रहती है। तो आपको अपना लिंक्डइन में जो बेसिकली कहना कहना चाहता हूँ कि लिंक्डइन आपको अच्छे से मेंटेन करके रखना है, बिकॉज लिंक्डइन के थ्रू काफ़ी सारी आपको जॉब लग सकती है। ठीक है, तो ये एक मेजर पॉइंट है। तो मैंने आपको ये कुछ स्कोप बताने की कोशिश करी है जो कि एक्चुअली में आपके लिए इंपॉर्टेंट हो सकता है। अगर आप animal nutrition से डिग्री करने का सोच रहे हैं, MVSc करने का सोच रहे हैं, तो बढ़िया एकदम फील्ड है और आपको कहीं ना कहीं प्राइवेट सेक्टर में जॉब लगी जाएगी अगर आप इस फील्ड में आते हैं तो। तो thank you so much for watching the video. और अगर आपको कोई डाउट हो तो आप लोग मुझे इंस्टाग्राम पर या फिर यहाँ पर भी मैसेज कर सकते हैं, कमेंट्स में भी रिप्लाई कर दूंगा मैं, बिल्कुल आप लोग कमेंट्स कर सकते हैं। Thank you so much for watching the video.